देखो, excel एक ऐसा विषय है जिसमें आप जब भी काम करने के बारे में सोचते हो तो बहुत सारे फार्मूले दिमाग में आते हैं और बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स दिमाग में आते हैं। ये वीडियो आपके लिए एक वरदान सिद्ध हो सकता है अगर आप इसे शुरू से लेकर आखिर तक देखें। कुछ तरीके, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स इसमें ऐसे भी हैं जो आपके रोजमर्रा के काम को बहुत सरल बना सकते हैं। बिना कुछ देर किए चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मेरे सामने आप एक शीट देख रहे हैं जिसमें कुछ सेल यहाँ पे ब्लैंक हैं और अगर आपसे कहा जाए कि ये ब्लैंक सेल्स के अंदर आपको डेटा भरना है तो शायद आप एक एक करके भरेंगे या इस तरह से पकड़ के ड्रैग करेंगे। यही एक नॉर्मल व्यक्ति करता है, लेकिन एडवांस यूजर के लिए ये करना बहुत ही आसान है, बहुत ही चुटकियों का काम है, क्योंकि ये शीट अभी यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 30 सेल या 29 सेल हैं, इससे भी बहुत बड़ी हो सकती है। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि आपको जो पूरी शीट है वो इस तरह से सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से F5 press करना है या फिर Ctrl G press करना है। ऐसा करने से यहाँ पर गो टू का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको स्पेशल का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे ब्लैंक्स का ऑप्शन दिखेगा, इस पर भी क्लिक कर दीजिए। जैसे आप इसे ओके करेंगे तो जो आपके ब्लैंक सेल्स होंगे वही सेलेक्ट हो जाएंगे। अब देखो, छोटी सी ट्रिक हमें इस्तेमाल करनी है, हमें इक्वल टू का साइन प्रेस करना है और अप एरो को प्रेस करना है। ऐसा करने से नीचे वाले सेल में ऊपर वाले सेल की जो फिगर है वो आ जाती है। यानी आपने देखा होगा अक्सर करके जब भी हम इक्वल टू प्रेस करते हैं और किसी दूसरे सेल को सेलेक्ट करते हैं तो सेम वैल्यू उसी सेल में आ जाती है। तो ये तो हो गया इसका काम। और उसके बाद सिंपल आपको कंट्रोल के साथ में एंटर प्रेस करना है। विद इन ए सेकेंड आपके जितने भी सेल ब्लैंक्स थे उनमें ऊपर वाला डेटा सेम पेस्ट हो जाएगा जहां तक आपने डेटा सेलेक्ट किया है। तो अगर ये ट्रिक आपको अच्छी लगी हो तो नीचे सब्सक्राइब का बटन आपको दिख रहा होगा, अभी तक अगर नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट करके बताना कि ये वीडियो कैसा लगा और लाइक करके इस चैनल को सपोर्ट जरूर करना। और देखो, अगर आप इसी तरह से excel, वर्ड, पावर पॉइंट में एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो ये साइड में आपको जो कोर्स का मेरा ऑप्शन दिख रहा है ना, मैंने बहुत सारे कोर्सेज बनाए हैं जिसमें इसी तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है और यहाँ पे नंबर है, अभी कॉल कर लो और फोन करके पता करो कि कोर्स आप कैसे ज्वाइन कर सकते हो, बिना इंटरनेट वाला कोर्स है। तो अब बढ़ते हैं अपने दूसरे ट्रिक की तरफ और यहाँ पर हम जानने वाले हैं कि excel में आप ग्राफ कैसे बना पाएंगे। तो देखो, यहाँ पे मैंने कुछ चेक बॉक्स बनाए हैं और जैसे मैं किसी भी चेक बॉक्स पे क्लिक करता जा रहा हूँ तो ऊपर आप देख रहे हो एक प्रोग्रेस बार चलता जा रहा है। देखो, यहाँ पे टिक लगाऊंगा 100% हो गया और मैं जैसे जैसे टिक हटाता जाऊंगा ये प्रोग्रेस बार 0 हो गया एंड यहाँ पे मैंने टिक किया तो फिर से 20% हो गया। तो ये प्रोग्रेस बार आप कैसे बना सकते हो? देखो, हम बहुत तरीके से टू do list बनाते हैं excel में और बहुत सारे तरीके के ऐसे प्रोग्रेस बार बनाने की कोशिश करते हैं लेकिन नहीं बन पाता। इतना सरल तरीका आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप चुटकियों के अंदर इस तरह का प्रोग्रेस बार बना पाएंगे। तो सिंपल आपको करना क्या है, सबसे पहले अपनी किसी भी लिस्ट पे चले जाइए। तो मैं यहाँ पे एक नई शीट ले लेता हूँ। यहाँ पे मानो ये 4 नाम है या 5 नाम है मेरे पास, इसे मैं लिस्ट समझ लेता हूँ और इसके ऊपर यहाँ पे एक मैं कॉलम को इंसर्ट करा दूंगा इस तरह से।
ठीक है, ये कॉलम मेरे पास ब्लैंक आ गया। अब जितना लंबा कॉलम आपको बनाना है उतना लंबा कॉलम बना लो और यहाँ पे होम टैब पे जाके इसे सबसे पहले मर्ज एंड सेंटर करा लो। तो ये हमारा प्रोग्रेस बार हो जाएगा। अब मानो यहाँ पे हमारे कुछ कामों की लिस्ट है, यहाँ पे नाम लिखें, आप कुछ काम लिख लेना। उसके आगे वाले जो सेल खाली हैं उनमें आपको यहाँ पे चेक बॉक्स बनाना है। तो चेक बॉक्स बनाने के लिए आपको यहाँ पे डेवलपर टैब दिखेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। और अगर नहीं दिखता है डेवलपर टैब तो फाइल के ऑप्शन में चले जाइए, नीचे आपको ऑप्शन दिख जाएगा, excel ऑप्शन आता है, ये दिख जाएगा। और ये सारे एक्सेल्स के अंदर होता है, चाहे आप 2007 यूज कर रहे हो चाहे आप 2022 यूज कर रहे हो, सभी में आता है। एंड यहाँ पे आपको कस्टमाइज रिबन का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पे मेन टैब में आपको डेवलपर टैब दिख जाएगा। अगर इस पे टिक नहीं लगा है तो टिक लगा लेना और इसे यहाँ से ओके कर देना। तो जैसे आप ओके करोगे तो डेवलपर टैब आपको यहाँ पे शो होने लग जाएगा। इसमें यहाँ पे इंसर्ट का ऑप्शन आपको दिखने लग जाएगा। यहाँ पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ आपको बहुत सारे कंट्रोल्स दिखेंगे। अब हमें चेकबॉक्स चाहिए तो ये आपको यहाँ पे दिख जाएगा, इस पे क्लिक करिए और इस तरह से यहाँ पे ड्रॉ कर दीजिए। तो जैसे आप चेकबॉक्स ड्रॉ करेंगे तो कुछ इस तरह का आपको ये चेकबॉक्स दिखने लग जाएगा। मैं सेल थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ। सो अभी यहाँ पे हमारे पास चेकबॉक्स आ गया, हम इस पर टिक लगा सकते हैं और हटा भी सकते हैं। अभी हमको सारे सेल्स के अंदर चाहिए तो हम क्या करेंगे, हम इसको यहाँ से इस तरह से पकड़ेंगे और नीचे तक इसे ड्रैग कर देंगे। तो सारे सेल्स के अंदर हमारे चेकबॉक्स आ जाएगा। अभी यहाँ पे हमको प्रोग्रेस बार चाहिए तो ये कैसे मिलेगा, तो देखो सबसे पहले चेकबॉक्स को हमें सेल से लिंक करना है। तो राइट क्लिक आप करेंगे, फॉर्मेट कंट्रोल पे आप जाएंगे, सेल को चेक बॉक्स को इस सेल से लिंक करने के लिए तो यहाँ पे फॉर्मेट कंट्रोल का जो विंडो है वो ओपन हो जाएगा। अच्छा, ये सारा काम आपको एक बार करना है, बार बार नहीं करना है, समझ लेना, बहुत काम आने वाला है। तो यहाँ पे आपको वैल्यू का ऑप्शन दिखेगा, नीचे आपको सेल लिंक का ऑप्शन दिखेगा। सिंपल आप यहाँ पे क्लिक करिए और जो सेल है चेकबॉक्स जिस सेल पे बनाया है उसको सेलेक्ट कर लीजिए और ओके कर दीजिए। अब ऐसा एक एक करके आप जितने भी आपने चेकबॉक्स बनाए हैं सभी के साथ कर लीजिए। तो मैं राइट क्लिक करके सभी के साथ ये जो लिंकिंग वाला काम है ये कर लेता हूँ। आप इसे चाहें तो बहुत जल्दी जल्दी भी कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा कि आप ये सेल एक बार में दो लिंक मत कर दीजिएगा। तो ये देखिए हमारा आखिरी वाला जो सेल है वो भी लिंक हो गया है। अब हमें ऊपर एक छोटा सा फार्मूला लिखना है प्रोग्रेस बार बनाने के लिए। तो यहाँ पे हम लगाएंगे इक्वल टू का निशान और यहाँ पे टाइप करेंगे एवरेज। तो यहाँ पे आपको एवरेज का जो ऑप्शन है वो दिख जाएगा, इस पे आपको डबल क्लिक कर देना है और जितने भी सेल्स आपने चेकबॉक्स बनाए थे, जितने भी सेल्स में आपने चेकबॉक्स बनाए थे उनको सेलेक्ट कर लेना है। इसको आपको मल्टीप्लाई करना है 1 से एंड ब्रैकेट क्लोज करके एंटर कर देना है। अब यहाँ पे आप देख रहे हो कि जो फिगर है वो 0 आ गई है। अब ये फिगर हमें परसेंटेज में चाहिए तो होम टैब पे जाइए और यहाँ पे परसेंटेज का साइन पे क्लिक कर दीजिए। तो ये फिगर आपको प्रतिशत में दिखने लग जाएगी। अब जैसे जैसे मैं किसी सेल पे क्लिक करूंगा तो ये जो परसेंटेज है वो बढ़ने लग जाएगा इस तरह से।
ठीक है, अगर टिक मैं हटाऊंगा तो ये परसेंटेज यहाँ पे घटने लग जाएगा। ये जो टेक्स्ट आपको सामने दिख रहे हैं इन्हें आप अपने सुविधा अनुसार एडिट भी कर सकते हो, क्योंकि जब हम चेक बॉक्स पे टिक लगाते हैं तो ट्रू होता है और जब टिक हटाते हैं तो यहाँ पे हमें फॉल्स मिलता है। तो ये कैसे एडिट करेंगे ये मैं बताऊंगा, फिलहाल के लिए आपको प्रोग्रेस बार में बताने वाला हूं। अब प्रोग्रेस बार में जो बार चल रहा था कलरफुल बार, वो कैसे लगाते हैं, तो प्रोग्रेस बार को हमें सेलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ से कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे चले जाना है। यहाँ पे न्यू रूल्स का आपको ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे ये सबसे ऊपर वाला जो रूल है format all cell based on their value पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको नीचे फॉर्मेट स्टाइल का ऑप्शन दिखेगा, इस पे चले जाना है। जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको डेटा बार दिखाई देगा। अब जैसे मैं आपको बता रहा था ना कि हमें डेटा बार ही बनाना है, तो इस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको दो वैल्यू दिखेंगी, मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू, तो इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको नंबर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो वैल्यू 0 हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे मिनिमम में और मैक्सिमम में हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे 1, ठीक है। एंड यहाँ से फिर हमको जो डेटा बार का कलर है वो सेलेक्ट करना है, तो मैं यहाँ पे ये ऑरेंज कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ और ओके कर देता हूँ। अब जैसे आप किसी पे भी टिक लगाओगे तो यहाँ पे जो डेटा बार है आपका उसी तरह से जो कलर आपने सेलेक्ट किया था उसके आधार पे यहाँ पे बनना शुरू हो जाएगा। अच्छा, ये जो वैल्यू आपको यहाँ पे दिख रही है, आप चाहो राइट क्लिक करके तो यहाँ पे एडिट टेक्स्ट का ऑप्शन आता है, आप जो वैल्यू चाहो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज उसे हटा सकते हो। तो ये जो ट्रिक है प्रोग्रेस बार की, ये कैसी लगी आपको ज़रूर बताइएगा नीचे कमेंट करके। अब बात करते हैं अगली ट्रिक के बारे में। अब मान लीजिए आपको एक साथ बहुत सारी जो आईडीज़ हैं वो जनरेट करनी है, मानो 100 करनी है, 200 करनी है, उसमें टेक्स्ट भी होना है, उसमें नंबर भी आने हैं, ये सारी चीज़ आनी है, तो आप कैसे करोगे? तो इसका बड़ा सरल तरीका है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सीक्वेंस के साथ में इसको तैयार कर सकते हो। तो सिंपल आपको करना क्या है, आपको इक्वल टू का साइन प्रेस करना है। उसके बाद में जो टेक्स्ट आप आईडी के सामने लेना चाहते हो उसको यहाँ पे टाइप कर देना है। तो मानो मेरे सारे जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके लिए मैं पीसी स्किल या पीसीएस लिख के एक आईडी क्रिएट करना चाह रहा हूँ, तो मैं सबसे पहले वो लिखूंगा। अब जब हम टेक्स्ट कहीं पे लिखते हैं तो वहां पे डबल कोट जरूर लगाते हैं, उसके आगे भी लगाएंगे और पीछे भी लगाएंगे। एंड इसके बाद हम प्रेस करेंगे एंड, और उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे टेक्स्ट, ठीक है। तो ये लिखने के बाद फिर आप क्या करेंगे, आप ब्रैकेट को ओपन करेंगे और यहाँ पे सीक्वेंस फॉर्मूला टाइप करेंगे। जब सीक्वेंस फॉर्मूला आप यहाँ पे टाइप कर देंगे तो इस तरह से आपको ये जो पूरा फॉर्मूला है वो दिखने लग जाएगा। इसके बाद आपको आईडी कितनी जनरेट करानी है उनकी संख्या आपको यहाँ लिख देनी है। तो मैं चाह रहा हूँ कि मैं यहाँ पे 100 आईडी एक बार में जनरेट कराऊँ। आप 100, 200, 500, 1000 जितनी चाहें उतनी आईडी जनरेट करा सकते हैं। तो मुझे 100 करानी है, मैंने इस तरह से 100 को लिया और टाइप कर दिया। उसके बाद आप एक कॉमा लगाएंगे।
अब आईडी जो आप जनरेट करा रहे हैं वो कितने डिजिट का होना चाहिए, 3, 5, 7, जितने डिजिट का आप आईडी रखना चाहें उतने डिजिट का आप आईडी रख सकते हैं। तो यहाँ पे 3 डिजिट तो मेरे पीसीएस के लिए ही हो गए। उसके बाद के फिर मुझे और भी डेटा चाहिए तो मैं यहाँ पे लगभग 5 से 7 डिजिट का एक आईडी जनरेट करूंगा। तो मैं यहाँ पे उतने ही 0 लगा दूंगा। एक बार मैंने आपको और भी बताया था एक फॉर्मूले के साथ में कि मोबाइल नंबर और आधार कार्ड नंबर कैसे लिखते हैं, तो उसके बारे में मैंने सेम ऐसे ही बताया था कि उतने ही 0 आपको वहाँ पर लगा देने हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको ब्रैकेट क्लोज कर देना है और एंटर करना है। तो एक सेकंड के अंदर आपके उतने आईडी जितने आपने वहां पे लिखे थे उतने जनरेट हो जाएंगे। देखो यहाँ पे एक सेकंड के अंदर मैं 100 आईडी जनरेट कर लिए। सो आशा करता हूं कि इस वीडियो के अंदर बताए गए ये जो excel के ट्रिक हैं, ये जो टिप्स हैं और ये जो फॉर्मूले हैं आपके बहुत काम आए होंगे और आप इनको ज़रूर अपने डेली लाइफ में यूज़ करोगे। और जैसा मैंने पहले आपको बताया था कि अगर आप excel में, वर्ड में, पावर पॉइंट में एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो हमारा 19+ प्रोफेशनल प्रो कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसके लिए मैंने ये स्क्रीन पे पूरा जो डेटा है वो दिया है और यहाँ पे नंबर दिया है, तो अभी कॉल करो। तो अगर आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हो तो आपको पूरे 7,500 का डिस्काउंट मिल सकता है। आप अगर ये कूपन कोड यूज़ करोगे और इस नंबर पर कॉल करोगे तो अधिक जानकारी आप प्राप्त कर सकते हो। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।